मैं हूं स्वागत है आपका इस नए सेशन में इस नए दौर में जहां पे आप स्टार्ट करने वाले हैं आपका सीए इंटर मीजेट का मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग क्या आप कुछ नहीं सीखने के लिए तैयार है यही यहां पे मेरे साथ जुड़ गया है मेरे बहुत सारे दोस्त फ्रॉम आल ओवर अवर थे कंट्री जिक है यहां नागपूर चंद्रपूर सोमनाथ जैपूर मुंबई हर्याना सो ओन एंड सो पूर्ट दिस्ट इस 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 एंडलेस वाँ क्या बोलते हो पुब्लिक एक्साइटेड हो यह फाउंडेशन का एक्जांस तुम लोग ने क्लियर कर लिया है एंड टाइम तु रॉक दे सेशन्स वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक एंड क्यू इंपॉर्टेंट है वो मैं आप लोग को दीरे दीरे बताते जाओंगा throughout the sessions is that everybody has to be participative ठीक है जितना आप मेरे साथ communicate करोगे उतना अपने sessions में मजाएगा and the better we will be able to be productive तो एक वादा आप लोग को मुझे करना है that yes sir one we will be 100% attentive and communicative and doosra sir we will try to be 100% present in all the lecture lectures देखो जोश-जोश में start तो सब करते हैं ठीक है बट फिर वही है जो consistently उसको ले जा पाता है ना बस वही सिकंदर कहलाता है so 101% आप inter first attempt में clear करेंगे बस follow करते रही है जैसे जैसे मैं आपको बताते जा रहा हूँ सारी चीजे and I'm sure you guys are going to crack it but दो चीजे मेरे को आप लोग की तरफ से चाहिए guys please वादा कर रहे हो ना एक non-stop communication during the lectures one that's the most important thing and दूसरा consistency discipline के yes आज मुझे lecture attend करना है मतब करना ही है और मैं आपको बोल रहा हूँ starting के 10, 12, 15 lectures में तो full 100% attendance होगा but उसके बाद जो consistent रह पाएगा मैं आपको बताता हूँ वो ही आगे तक consistently exam को clear भी कर पाएगा this is what my experience of so many years of teaching of so many years of being a student tells me guys okay so game उधर ही change होता है yes so okay so communication अपन करेंगे two-way communication especially online lecture ठीक है चलो लाइव में तो आप सो रहे हो जाग रहे हो आपका ध्यान है कि नहीं I have a way कि मैं आपको देख के बता सकता हूँ अब यहाँ पे all of azar online तो discipline मैं maintain करवाओंगा excitement मैं लेकर आओंगा हर session में उसके लिए आपको tension लेनी के ज़रत नहीं है बस आ जाना बाकी tension की बात है यह और lecture का time है 224 30 तो time तो मैंने ऐसा चूज किया है या लंज के बाद या तो इस पार सो जाएंगे या उस पार बहुत अच्छी तरह से पढ़के जाएंगे तो पता आपको मैंने क्यों यह timing चूज किया क्योंकि मुझे पता है यह टाइम पर सबको नींद आती है बट मुझे अपने lecture प इंदम लाइट रखूंगा मैं मजाएगा आपको एंड फिर दिरे दिरे टेक्निकालिटीज ओफ दिस सब्जेक्ट में अपन जाएंगे ठीक है बट उसके पहले यह सब चीजों के बारे में मैं डिसकस करूं इन डीटेल क्यों ना उसके पहले अपने बारे में कुछ चीज वाली बात हो गई है तो तो लेट में गिव यू आ स्मॉल इंट्रक्शन आफ मैसेल सो मेरा नाम है सी एस अंकल कांस्टिया नाम तो सुना होगा से नोडीटा है सो येस बाइप्रोफेशन आइम चार्टर अकाउंटेंट एंड आइम अ कंपनी सेक्रेट्री एस वेल मैंने स कि ये और सी एस दोनों साथ में अपना स्टडी किया था आइम फ्रॉम मुंबाई सो मुंबाई में ग्रैजुएशन मेरा नम कॉलेज नर्सी मोंजी कॉलेज करके हैं वहां से हुआ था और बस वही टाइम पर सपने देख लिए थे कि ये करना है एंड इस तरह से करना है कि दुनिया याद रखे आज से अगर 15 साल पहले मैं अपनी बात करूं तो 12-15 साल पहले की बात करूं तो मैं भी आपकी जगा पर ही बैठा था ठीक है आखों में सपने लिये घर से हम चलतों दिये जाने ये रहे अब ले जाएंगी कहां रहे बहुत अच्छी रही है और मंज जो CA की मंजिल थी वो भी ऐसे ही चलते चलते मिल गए तो मैं बोला हूँ ना I can imagine I can just visualize के 12 साल पहले जो मेरी situation थी you are exactly at the same place right sir आपको इंटर में कितने attempt लगे थे good question so मेरा इंटर first attempt में clear हो गया था and कैसे हुआ था वो tips and tricks आप लोग के साथ मैं जरूर शेयर करते रहुता ठीक है so myself CACS अंकल कांस्ट या profession से as I told you Chartered Accountant and मैंने जब CA complete किया तो सर आपने CA करने के बाद सीधा job करना किया आपने किया या आप सीधा teaching में आ गए तो मैं आपको मेरी स्टूरी सुना हो सुना चाहोगे मेरी स्टूरी CA बनने के बाद मैंने क्या किया था येस ये शुबम ओके सो वंसाइं कंप्लीटिड मैं चाहँटन सी जांसे सुना मेरे को हमेशा teaching का ही काफी शॉप था I always wanted to be in this field और मैंने CA final में तब था जब मेरे थोड़े students को बढ़ाना चालू कर दिया था और फ्रेंड्स को पढ़ाता था तो मुझे काफी टीचिंग का एक पैशन था बट मेरे घरवालों ने बोला यार सीए हो गया है सीएस हो गया है निकल गया है तेरा फर्स्ट अटेम में मेरा अल्मोस्ट है ग्रैजुएशन तक सीएस कंप्लीट भी हो गया था और सीए भी पर्सनलिटी भी डेवलाप हो जाएगा और स्टुदेंट्स को पढ़ाएगा तो देविल आल्सो गेट अटर आइडिया अफ प्रैक्टिकल वर्ल्ड मुझे या आइडिया बहुत अच्छा लगा और या जोइन जेपी मौगन वर्ल्ड की सबसे बड़ी फैनांशल सर्वि परफिड़ेशन कीया तो यह साल बाद मेरा प्रमोशन हुआ था यो आप लोगो पढ़ाने वाल हो न वह प्रैक्टिकली कर चुका हूं टेक है यह। financial analysis एक FM में बढ़ाऊंगा या costing में आप लोगो जो मैं cost accounting, management accounting, marginal costing और यह सब चीज़े कराऊंगा ना यह सारी चीज़े मैंने practically की है being a chartered accountant and यह exposure बहुत कम लोगों को मिलता है मैं आपको बता रहा हूँ yes you know majority of public audit में जाता है stat audit, internal audit या फिर tax में जाता है direct tax हो गया GST हो गया I was the privileged one के मैंने in different fields में काम किया और वो different fields में काम करके आज thankfully वोही चीज़े पढ़ाने का मौका मिल रहा है so you are studying from somebody who has actually seen that world and मैं जब आपको वो connect करूंगा ना वो से मजा आ जाएगा ठीक है बाकी bookish knowledge तो देखो सब होता ही है देते ही है बट जब मैं आपको connect करूंगा के practically कैसे एक-एक market function करता है you know that's where you will realize the whole how the whole game changes तो इससे आपको पढ़ने में भी मजा है अगर पढ़ाई को as a burden लेके अपन लोग ने पढ़ा ला then in that case it will become a big problem but यही अगर मैं आपको practical चीजों के साथ connect करता रहूंगा practical examples के साथ connect करता रहूंगा by god मजा आ जाएगा आपको लगया कि yes यार यह तो और पढ़ना है मुझे और यह आपको realize हो जाएगा within one to two lectures that how I am going to connect you to the whole world ध्यान से सुनना to the whole world when I am teaching you this subject ठीक है खाली bookish knowledge नहीं आपको एक सच्चा chartered accountant बना के छोड़ूंगा मैं by the time you clear your intermediate and I am sure inter के बाद final में भी आप अपन दोनों का साथ रहने ही वाल है जब तक आप chartered accountant बनेंगे I promise you to convert your personality into a different ballgame altogether मतला बाहर निकलोगे तो लोग बोलने चाहिए अरे भाई संकल सर से पढ़ाए गया तो that's how the efforts that we are going to make ठीक है so JP Morgan मैंने join किया after becoming a chartered accountant वहाँ पे as I told you asset management team में था into financial analysis into research and all of due diligence thing तो वो चीजे मैंने कि क्या होता है उस चीज में वो दिरे दिरे किसे से से सेशन होते जाएंगे मैं आपको बताते जाओंगा उधर मैंने अप्रॉक्सिमेट्री फोर यहर्स काम किया and then finally जब मुझे लगा कि yes personality develop हो चुका है वो knowledge आ चुका है तब मैंने अपने परो को और बड़ा किया और मैंने बोला कि चलो let's start my own coaching classes and then Bombay में एक चोटी सी जगा लेके मैंने खुद की coaching classes start की वहाँ पे तब face to face के lectures होते थे तब तो यह online और यह सब सुना भी नहीं था तो face to face lectures start किये मैंने around two to three students थे first batch में and then फिर बाद में वो एक हावत है न हम तो चले थे कारवा बनता गया तो बस ऐसा ही कुछ scenario was with me as well फिर बाद में मैंने online YouTube पे कुछ मेरे lectures डाले which CA final के lectures थे वो which was liked by students all over India तो उस दिन realize हो गया के बास online coaching is going to be the next big thing in the education market and covid के just पहले covid के ही पहले in fact मैंने already online coaching start कर दी थी that time I was more into CA final then फिर CA inter का batch लिया and now there's there's no looking back तो आज की तारीक में मैं CA intermediate में paper number 4 which is cost and management accounting and paper number 6a which is financial management ये दोनों आप लोग को पढ़ाने वाला हूं and इन दोनों subject में your expectation of marks should be should be guess करो चलो कितना marks लाकर दिखाओगे मुझे या चलो guess करो मेरे एक student को कितना highest marks आया है चलो आप बताओ costing का चलो पहले बताओ फिलाल अपना costing का वैच चलो है let's discuss about costing any guesses how much is the marks that my student in CA intermediate cost and management accounting has scored शौनक केडिया बोल रहा है 85 गौरभ बोल रहा है 90 प्राची बोल रही है 99 एक मांक क्यों छुड़ आ रही है बाकी लोग कुछ अपना लगते होंबर करके आये है and yes नकुम बोल रहा है 90 अप आशु बोल रही है 90 और बाकी काफी सारी लोगोंने 100 भी बोला है जिन्होंने 100 बोला है येस शायद वो अपना होंबर करके आये है and yes it was I think May 22 attempt Mr. Arin Raag का he scored 100 out of 100 in this subject cost and management accounting जी हां और अगर वो कर सकता है then definitely आप भी कर सकते हो तो वो भी आप ही के जैसे मेरा लाइब फ्लस गूगल ड्राइब का student था he cleared the examination in first attempt with golden marks and created history by scoring 100 out of 100 तो अब आप लोगों के लिए एक benchmark बन गया है boss मुझे पता नहीं है कि आप बाकी subjects में कितना क्या score करने वाले हो बट मेरा ये एक subject है मैं आपको बदा रहो इस एक subject की वज़े से आपका मैं पूरा का पूरा CA intermediate निकलवा दूँगा ये मेरा वादा है चलो आपको मैं मेरा पूरा CA intermediate निकलवा दूँगा ये मेरा वादा है just on the basis of this one और one and a half subject costing plus मैं FM को भी गिन लेता हूँ तो ये दोनों को मिला के 150 marks is and should be your focus and अगर वो focus के साथ अपन पढ़ने वाले हैं then in that case there is no looking back मतलब एक word भी कहीं पे भी अपने को miss out नहीं करना है that's the intensity that I want from each one of you क्या वलता है public are we all ready for it guys yes then let's do it so आज आप लोग को अपने book में लिखना है that I will score 90 plus marks and ये आपका एक manifestation होना चाहिए और ये जब आप अपना notebook open करोगे every day आपको पहले ये line दिखनी चाहिए that I am going to score 90 plus marks in costing and FM so I am going to score I am going to score 90 plus marks so 90 plus क्यों लिखवा रहे हो 100 ही लिखवा हो ना देखो इच्छा तो हो ही है but let's be realistic so 90 plus लिखते है let's be realistic ये भी आ गया मैं बोल रहा हूं इससे बड़ी बात अपने लिए और कुछ नहीं होगी right so this is the first thing that you are going to write नाम के उपर I am going to score 90 plus marks in my in my CA inter costing exams every day इसको देखके एक motivation लेना है at the same time अपने आपको पुछ भी करना है that they go 90 ऐसे ही नहीं आता है अपन सब को पता है एक CA level का exam है so all of us know the intensity level institute का high रहता SSR papers में लोगों का इतने marks का frankly speaking attempt भी नहीं होता है वो attempt में ना मैंने कुछ interviews लिये थे exam के बाद YouTube पे मैंने मेरा review दिया था paper का that अगर आपका इस paper में 85 to 90 के बीच में attempt हुआ है then it's a good thing that you have done little did I know के कुछ महीनों बाद दो महीनों बाद मुझे ही मेरा student आके एक result देगा that sir अप 85 to 90 attempt करने की बाद कर रहे हो मैं 100 marks लेकर आया हूँ so this is what is going to be our goal ठीक है आपका और मेरा ताली दोनु हाँ से बचती है मुझे भी उतने ही efforts डालने है to ensure that आपके concepts clear हो so that we can reach to this milestone at the same time आप से भी मैं इतनी ही महनत करवाऊंगा so that we reach to this milestone तो अगर यहां पे reach करना है तो कनाई से बहुत सारे writing practice की जरुवत पड़ेगी और उसके लिए मैं आप लोगों को पहले class में करवाऊंगा फिर थोड़ा थोड़ा रोज homework भी दूँगा तो promise number two क्या आप लोग regularly homework करके आओगे मेरे lectures में ठीक है because तो ही आपको समझ में आएगा न practice करोगे तो ही समझ में आएगा कि हाँ वह class में सर ने जो पड़ा है वो हम भी खुद से कर पा रहे है या नहीं because this subject is all about practice ठीक है so homework भी अपने को अच्छी तरह से करना है and this is going to be your motivation from now on all right guys चालो सार बहुत बढ़िया we are now super excited to start promise मिल गया है मुझे सब की तरफ से and that's what I want चालो अब let me tell you one thing यह एक नया subject है जो आप लोग पढ़ रहे हो ठीक है I am assuming के आप लोग सब लोग majorly at least more than 80% of the crowd has cleared CA foundation and आप तुम लोग inter में first time आयो ठीक है so intermediate का मैं पहले आप लोग के साथ syllabus discuss करता हूँ and then फिर मैं आपको बताता हूँ के इस में अपने subjects का क्या role रहेगा so CA intermediate आज की तारिक में इस CA intermediate को CA institute ने दो group में divide किया है group 1 and group 2 group 1 में उन्हाने 3 subjects रखे है पहला subject है advance accounts दूसरा subject है law corporate and other laws and तीसरा subject है taxation इस taxation में DTA IDT दोनों आगया and फिर आता है अपना group 2 group 2 में 3 subjects है पहला subject है cost and management accounting जिसको मैं प्यार से costing ही बोलूँगा दूसरा subject है auditing टिक है and third subject है आप लोगों का FM and SM right so इस में से जो subjects मेरे हाथ में है जो मैं आप लोगो cover करवा के full out of full लाने वाला हूँ are going to be costing and FM ठीक है okay अब इस में आप लोग क्या क्या पढ़ चुके हूँ so कैना इससे बही चलो अपने लोग advance accounts बना accounts basically पढ़ चुके है थोड़ा बहुत idea है law अपन लोग पढ़ चुके है this is a totally new subject for you taxation right costing is totally new subject for you auditing is a totally new subject for you is a totally new subject for you and strategic management is also totally new subject for you so altogether कितने नए subject आप पढ़ने वाले हो intermediate में well it is going to be 4 and इसलिए कहते है कि intermediate is the most crucial stage of your CA journey ठीक है so क्या CA ने पता है अब यही जब आप final में जाओगे न तो final में group 1 में है FR which is accounts group 1 में है audit group 1 में SFM कैना इसे यह तीनों के तीनों subject आपके जो inter में वही final में group 2 में DT IDT कैना इसे यह DT IDT आप लोग inter में भी पढ़ चुके है so CA final में कोई नया subject नहीं आएगा CA final में वही सब होगा उसका advanced level होगा जो आप intermediate में पढ़ चुके हो already getting me so that is where intermediate becomes the most important and crucial level because अगर इसको कड़ डाला so life समझ लो jingalala all right चालो so गौरव का question है सर बुक कितनी page की बना है सब बताऊंगा तीरे दीरे एक एक चीज आप लोग को मैं everything I will be telling y'all but just telling y'all that चार नई subject है ठीक है so that is where our focus should specifically increase in these four subjects law में obviously एक advanced level पढ़ोगे आप accounts में एक advanced level पढ़ोगे but at least एक idea है आपनको इन दोनों subject का तो आप ये चार subject को आप अपन कैसे manage करने वाले है उनको समझने की कोशिश करते है तो पहले आपको एक बात बताऊ मैंने जब CA का exam दिया था चलो आप लोग मुझे बताऊ ये जो CA intermediate अभी आया है ये new syllabus का है इसके पहले जो intermediate था उसमें कितने subjects थे टोटल मिला के group 1, group 2 मिला के कितने subjects थे चलो लेट मी सी आप लोग क्या जवाब देते हो कवाण बोलो आप लोग सब लोग को पता है सब पहले तो है ना 8 subjects हुआ करते थे absolutely correct सब पहले तो there used to be 8 subjects उसको अब institute ने 6 कर दिया है now let me tell you कैसे ये transition हो रहा है मैंने जब अपना CA inter का exam दिया था हमारे time पे होता था PE2 professional education 2 so PE2 में हमारे time पे there used to be 6 subjects yes you heard that right there used to be 6 subjects उसके बाद में उन्होंने लाया IPCC IPCC में there used to be 7 subjects फिर उन्होंने लाया intermediate intermediate में there used to be 8 subjects फिर अब उन्होंने लाया CA intermediate new course इस CA intermediate new course में वो बापस से उस level पे आ गए है जो level पे मैंने CA का exam दिया था as a PE2 student and which is yes 6 subjects again history repeats itself this is what has happened here अब वापस से उन्होंने 6 subjects introduce कर दिये तो हमारे time पे भी ए accounts, law, tax, costing, audit and FM, SM के जगे पे there used to be a subject IT, information technology बाट वो अब उन्होंने रिमूव करके FM, SM डाल दिया है और costing और FM जब मैंने exam दिया था it used to be of 100 marks together जी हाँ, तो costing के 15 chapter plus FM के 9 chapter सब मिला के खाली 100 marks का था तो institute को किसी ने suggestion दिया कि भाई इतने सारे chapters एक subject में 100 marks के लिए कैसे रख रहे हो आप then उन्होंने costing को separate किया and costing को full 100 marks का किया and FM को separate करके 50 marks के लिए यहाँ पे पेपर 6A में उन्होंने डाल दिया just giving an idea of how transitions happen in a course like chartered accountancy तो पहले 8 courses थे 8 chapters 1 subjects थे फिर 7 पहले 6 थे फिर 7 उए फिर 8 उए फिर आपस थे अब 6 chapters 6 subjects अच्छा मुझे बताओ passing आप लोग को पता है कैसे पास होता है आदमी ठीक है I'm sure आप लोग को rank लान I'm sure आप लोग को उससे भी अच्छा score करना है but अगर just if I have to ask you कि अगर आपको exams pass करना है then in that case कितना marks score करना पड़ेगा can anybody tell me guys can anybody tell me so okay so can I say group 1 and group 2 yes 40 in each subject अभी तो एक series आई है half सी है उसमें भी उसने ये चीज़ एक्स्प्लें की है I'm sure आप लोग को ये पता ही होगा आप तक that 40 in each subject and 50 in aggregate तो sir कैसे होता है ये एक बार बता दो आपको ठीके चलाओ मैं assume कर रहा हूँ कि ये मेरा ही subject आप फर्स पड़ रहे हो and therefore मैं उस हिसाब से एक एक चीज़ आपको बताने वाला हूँ 40 in each subject and 50 in aggregate दूसरा चीज़ एक important aspect जो उन्होंने change किया is that पहले आप intermediate का कोई भी group pass करते थे या rather group 1 ही specifically pass करते थे तब भी आपको articleship का training के लिए start करने को allow करती थी institute अब institute ने वो rule change कर दिया है and बोला है कि बाउस जब तक दोनो group clear नहीं होता है तब तक आप आपका articleship start नहीं कर सकते so that where my easy suggestion to you is give both the groups for sure and I'm sure आप लोग सब लोग costing का batch attend कर रहे हो lecture अभी attend कर रहे हो तो I'm assuming कि सीधी सी बात है आप सब दोनों ही group देने वाले होगे एक rank का chance है दूसरा set off का भी chance है तीसरा जब तक दोनों group नहीं होता articleship start नहीं होगी articleship start नहीं होगी तब तक आपका final का attempt नहीं आएगा तो it is obvious के end of the day तो मुझे सिए final में जल से जल पहुचना है तो क्यों ना दोनों group do and definitely achievable है with proper guidance और उसके लिए तो हम यहापे बैटे ही है तो sir कैसे हम लोग यह exam को pass करेंगे आप ज़र बताओ तो now you have to answer me ठीक है आप लोग ने यह तो बोल दिया 14 need subject 15 aggregate दो मिनिट लेके अब मैं आप लोग को बोलता हूँ कि भाई देखो अगर ऐसा scenario है अगर ऐसा scenario है तो आप मुझे बताओ कि क्या यह बंदा से mister आप लोग में से किसी का नाम लेता हूँ तो accounts में law में और tax में इसका marks देखना भाई इसका marks है 45 75 35 45 55 35 क्या यह student group 1 में clear है क्या और से उसका group 2 का marks भी मैं आपको बताता हूँ से costing में उसको आया है 58 audit में उसको आया है 57 FMSM में उसको आया है 38 बोलो टोटल बोलो क्या यह बंदा एक भी group में पास है क्या well unfortunately he is not clear in either of the groups अगर मैं इसका टोटल करता हूँ 90 100 135 हो रहा है बराबर है यहाँ पे टोटल करता हूँ तो इसका टोटल हो रहा है 153 even though यहाँ पे इसका 50 इंटू 3 50 का आपको aggregate चाहिए 50 इंटू 3 50 का 150 का aggregate होता है यह होते में भी यह बंदा है fail just because he has not scored 38 in each subject and यहाँ पे 135 आया इसको बराबर है so ideally 135 तो 150 का भी टोटल नहीं है and यहाँ पे उसको एक subject में कम भी है यहाँ पे also we will say he is fail तो that tells us that कोई भी subject को lightly नहीं लिया जा सकता है because every subject we have to score the golden marks and that is 40 तो चलो भई यह वाला first student तो अपना clear नहीं हो पाया कोई बात नहीं अब आपको बताना है क्या यह second student clear हो पाया क्या इस second student का mark sheet कुछ ऐसा है इस second student का mark sheet कुछ ऐसा है advance accounts law taxation ठीक है and दूसरा group 2 में cost audit and say FMSM ठीक है इसका मैं marks बता रहा हूं आप लोगों आपको बताना है whether he is clear or not say 55 55 and 50 and यहाँ पर मैं लिखता हूँ say 48 48 32 and 56 अब आप बताओ क्या यह clear है या नहीं सबसे पहले total करो total कितना आ रहा है यहाँ पर इसका minimum grand total 150 तो चाहिए क्योंकि aggregate aggregate तीनों का मिला के 50 होना ही चाहिए तो 50 into 3 150 तो क्या 150 हो रहा है क्या the answer is sir 160 हो रहा है and यहाँ पर चलो बोलो बोलो चल चल 48 प्लस 32 प्लस 56 and यहाँ पर it is 136 तो can I say this is where he is fail but at least यह बंदा group 1 में pass हो चुका है तो अब समझ में आ रहा है कैसे pass होते हो आप कैसे pass होते हो आप समझ में आ रहा है जो थर्ड चीज में उसके बारे में बोलूंगा नहीं कुछ थर्ड चीज खाली मैं directly एक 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 जामपल के तुरू बताऊंगा आपको बताना है क्या scene हो रहा है इस case में ध्यान से देखना guys ध्यान से ध्यान से देखना अब मेरे इस example को जब ध्यान से देखना मेरे इस example को आप लोग को बताना है pass या fail आप लोग को बताना है pass या fail एक मिनिट आँ चलो गाइस आप लोग को बताना है इसका ग्रूप 1 पास ग्रूप 2 पास बोद ग्रूप पास वाट इस बोलो खाली पास मत लिगो पूरा बताओ ओनली ग्रूप 1 पास ओनली ग्रूप 2 पास बोद ग्रूप पास और वाट इस सोच समझके ग्रूप 1 पास इधर का टोटल ग्रूप 2 में इंडिविजूअली 40 है बट एग्रिगेट 150 नहीं है बट बिकॉज बंदे ने दोनों ग्रूप साथ में दिया है इसका grand total हो रहा है 309 marks ठीक है 309 marks अगर इसको ये 309 marks आया है तो एग्रिगेट 6 का 6 into 50 300 6 into 50 300 तो क्या ये 300 से ज़ादा है YES एन दूसरा क्या 40 marks minimum सब में मिला है YES and since दोनों condition satisfied है he will be declared pass in both the groups जी हाँ इसी को कहते है set of benefit तो ये जो भी student है YES set of से pass हुआ है कैसे set of 144 है उसमें 40-40 तीनों में है बट एग्रिगेट में अटक रहा है this can borrow few marks from group 1 such that उसका भी 150 हो जाए और वो clear हो जाए क्या आप लोग को समझ में आ गया everybody guys ठीक है ये सब चोटी चोटी चीजे है हो सकते हैं आपको पता हो हो सकते हैं नहीं पता हो अगर नहीं पता है पता होनी चाहिए that's the reason I'm telling you each and everything at the beginning itself ठीक है अब एक और छोटा सा last example लेता हूँ इसके तुरू भी एक और नया concept बता दूँगा जो शायद आप लोग ने ना सुना हो सुना हो तो अच्छी बात है ये है group 1 ये है group 2 group 1 का इसका total है say advance accounts 55 law 55 tax 55 165 आप लोग का group 1 का answer मेरे पास आ चुका है बट अभी देखना cost 65 audit 35 and FMSM 45 अब आप मेरे को बताओ इसका total देख ले थे कितना है इसका total है 145 145 तो अगर मैं 145 प्लास 165 करता हूं तो 310 है तो एग्रिगेट तो हो रहा है बट क्या होगा इस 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 student का क्या होगा आप लोग बताओ इस बंदे का क्या होगा तुम लोग तोड़ा सोच समझ के बताना टोटल इसका 310 हो रहा है ध्यान रखना इसका total 310 हो रहा है अब क्या होगा इसका यह जो student है वो बुलेगा मेरा group 1 pass है सार मेरा group 1 pass है and group 2 के costing में इसको आया है exemption बट बाकी दोनों reappear करना पड़ेगा remaining to reappear remaining to reappear are we understanding तो इसको क्या बोलते है exemption इसको क्या बोलते है exemption तो अगर आपको 60 से जादा कोई भी subject में आता है आपको वो subject वापस देनी की जरूरत नहीं है आपको वो subject वापस देनी की जरूरत नहीं है समझे गड़ू got it guys exemption is also a concept that you should know आप तो भाई पास ही होने वाले हो कोई टेंशन ही नहीं है but सिर्फ बता रहा हूँ चीजों के बारे में चालब ड़न सो आए स्टार्ट करते हैं अपना ये सेशन विच सम्मोर इंफॉर्मेशन चालब अब अपन क्या-क्या कंटेंट पढ़ने वाले हैं आपको एक बार आइडिया दे देता हूँ आपनने एंड्रोल किया है पेपर फोर कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग हंड्रेड मार्क्स के लिए ठीक है आपको आपको यहां पे क्या-क्या कंटेंट हमारी तरफ से मिलने वाला है तो से आपको से आपको हमारी तरफ से सर कुछ 65 वाला आया है क्या मतलब नकुम तेरा question नहीं समझा मैंको उसको 65 को exemption उसको वापस से यह देनी की जरूत नहीं है बच्चे दो में उसको 150-65 remaining marks score करना है वैसा डन वैसा चल अब आते हैं आपर लोग paper 4 के उपर paper 4 CMA cost and management accounting 100 marks is what we are going to start with ठीक है इस subject में ICAI के लिए मैं भी जो भी चीज़े discuss कर रहा हूं आपको पढ़ना पढ़ता है इंस्टिट्यूट का module कहां से मिलता है यह RTP का मतलब सुना है तुम लोग ने गाइस anybody of you please write down let me know क्या होता है RTP का मतलब होता है revision test paper जो हर attempt के पहले हर subject के लिए इंस्टिट्यूट निकालता है तो वह हो गया RTP अच्छा इसके अलावा institute का और एक material होता है जिसका नाम है MTP MTP का मतलब क्या होता है इसको बोलते है mock test paper इसको बोलते है mock test paper उसके बाद में और कुछ पढ़ना पढ़ेगा क्या सर हाँ past papers भाई ICI के past papers भी तो देखने पढ़ेंगे अपने को के how is it going right so past papers भी पढ़ना पढ़ेगा and last में जो अपने को एक चीज पढ़नी है वो है old practice manual something called as old practice manual जब ये पाचों चीजे पढ़ोगे ना तब जाके आपका ये paper इतनी अच्छी तरह से तयार हो जाएगा कि आपको मिल जाए hundred out of hundred but ये सब पाच चीज अलग अलग करने जाओगे तो इतना टाइम तो आपके पास है नहीं एक जगा जब जमा हो पाचों module RTP MTP pass paper old practice manual जी हाँ this is going to be the part of our content जिसको अपन बोलेंगे optimized book which is a authored book जो आपके घर पे आने वाली है आपके पास हो सकते हैं आपके पास आपके पास आपी चुकी हो and the content of optimized is 1, 2, 3, 4, 5 तो पाच अलग अलग चीज़े पढ़ू क्यों ना उससे जग अच्छा ये पाचों को एक ही में समेटके optimized पढ़ा जाए क्या मलता है public सही है और exam time पे इन सब को revise करना next to impossible हो जाता है तो इसके लिए optimized है आपकी detailed book इसके साथ मैं आपको दूँगा इसके साथ मैं आपको दूँगा exam के लिए आपके दिमाग में magic हो जाए तो वो हो जाएगी magic book which will be a summary version of your optimized so जैसे optimized detailed book जिसमें module, RTP, MTP, past paper, old practice manual सब कुछ covered है वैसे ही उसी का एक short form या summary version जिसको अपन बोलते हैं that basically is your magic book तो यह दो books से अपन लोग majorly पढ़ने वाले हैं are you already and excited मैं आपको बता हूं institute इंस्टीट जब करता है तो इंस्टीट का देखो अभी मैं आप लोग को जहां पर लेके जा होना है BOS knowledge portal पे जैसे क्लिक करोगे इधार आएगा click here to visit BOS knowledge portal immediately आप उस पे क्लिक करोगे जैसे उस पे आप क्लिक करोगे you will get all the information here इसमें इसमें से आप तो आप जैसे देखोगे CA study material new scheme click on this CA material new scheme foundation intermediate final यहाँ पे आपको क्लिक करना intermediate पे जैसे आप यहाँ पे intermediate पे क्लिक करोगे आपको दिख जाएगा group to paper for CMA cost and management accounting and जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे you will get the link for all the topics but क्या अब आपको यह open करने की ज़रुरत पड़ेगी क्या well the answer is no क्योंकि आपके पास है optimized क्या इसका एक एक सम optimized में solved है the answer is yes everything that is given here भले ही वो theory हो भले ही वो practical question हो हर एक चीज मैं आप लोग के साथ भले ही वो कोई भी concept हो वो सब चीज आपके optimized में आपको मिलेगी और खाली यह नहीं यह तो खाली module हुआ इसके साथ RTP, MTP, past papers, सब चीज, old practice manual के questions, everything is covered in the book that you have, एक्जाम टाइम पे आपको पता है कि आपको यह पाच चीज अलग से करने की ज़रूत नहीं है, एक clarity of thought होना चाहिए, और वो clarity of thought अपने को आजाएगा अपने optimize से, और मैंने chapters का numbering भी कुछ इसी साब से ही किया है, तो मेरे optimize में भी chapter number six cost sheet है, institute ने भी cost sheet ही लिया है, तो institute को देखके ही मैंने अपना book बनाया है, ताकि मेरे से कोई भी चीज मिस ना हो जाए, and एक-एक flow अपना यही इस पे बना रहे, because as a student आपको चाहिए, आप institute का exam दे रहे हो, तो सब institute के हिसाब से ही करवाना sir, तो institute के हिसाब से ही कर रहा है, आपके book में, जो मैंने some solve कर रहा है, वो भी मैंने institute के हिसाब से ही solve किया है, so that आपको एक confidence रहे, that yes, sir, as per ICAI ही जा रहे है, हाँ, जब मैं उसको आपको समझाते वक्त solve करूँगा, तो उसको simplify वे में करूँगा, but institute का book अब आपको refer करना नहीं है, optimized will include everything, समझ में आया, everybody is clear, तो यह, say for example, initial pages है, यहाँ पे, यहाँ पे institute ने पूरा अपना portion दिया है, वो सब मैं अभी आपको go through करवाँगा, चल, ठीक है, done guys, so, I hope, समझ में आगया होगा, कि अब करना यह सब है, और यह मैं आपको बता रहा हूँ, paper 1, 2, 3, 5, सब में आपको यह पाँचों चीज करके ही जाना है, if you want to score good marks, हाँ guys, मतलब rank के अगर अपने को aim करना है, then यह सारी चीजे अपन करके जाएंगे, तो ही अपने को first attempt या rank हासिल हो पाएगा, and I am sure, आप जो भी class कर रहे हैं, जहां से भी कर रहे हैं, यह सारी चीजे आपको वहाँ से मिल जाएं, at least costing and FM के लिए में आपको अश्वारिटी देता हूँ, that only do my book, nothing else, yeah, hundred out of hundred, और इन रांका का मैंने एक interview लिया था, you can listen in that, even he did only these two things, okay guys, तो अब वो भी attention गया, otherwise वो भी attention रहता है, और यह भी पढ़ना पढ़ेगा, वो भी इधर से भी पढ़ना है, उधर से भी पढ़ना है, उससे अच्छा, एक जगह पे सब चीज आ गया, so एक आधर, एक कहावत है, do, बोलते हैं ना, take multiple books and study them once, or take one book and study it multiple times, क्या करना चाहो गया, one book multiple times, या multiple book one time, बोलो, जवाब जवाब चीए मुझे, जवाब चीए मुझे, one book multiple, सब कन्फ्यूज कर दिया, अरे, एक ही book को multiple time पढ़ू, या multiple book में एक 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 बार करू और कन्फ्यूज रहू, जवाब चीए मुझे, जवाब चीए मुझे, जवाब चीए मुझे, तो किसका है ये तुमको, इंतजार मैं हूना, तो भाई अपन है, आपके साथ, जब तक आप chartered accountant नहीं बन जाते न, तुम्हारा भाई, तुम्हारे साथ रहेगा, तो आपको उस चीज की tension लेने की ज़रुवती नहीं है, कोई भी अपडेट आने दो, कोई भी, कोई मुश्किल, कोई परेशानी आए, तुम्हे लगे कुछ ठीक नहीं हालाद, मुझे से कहो, चलो, तू, येस, आपके साथ, येस, येस, साथ, मुझे क्लास ले रहे हैं या कॉस्टिंग क्लास ले रहे हैं, चलो, तू, you don't have to worry, जस्ट वन वाट्सअप अवे, आपके हरे चीजों का हल हो जाएंगा, ठीक है, गाइस, डन, बस एक ही चीज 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 आपकी तरफ से, डिसिप्लिन, इस परेशानी, तू, चलो, तू, सबसे पहले, अगर आप लोग नोट करोगे, तो, देर विल बी अ मोटिवेशनल कोट, बस, मोटिवेशन तो लाइफ में सबको ज़रूरत पढ़ती है, क्या, आप, क्या, मैं, सबको ज़रूरत पढ़ती है, पहले, इट स्टार्स विद अ मोटिवेशन कोट, एन उसके नीचे आप लोग देखोगे, तेर इस अ, अनलिसिस, ओफ मार्क्स, के भई, कौन से अटेम्ट में, कितने मार्क्स के लिए आया है, so that आपको एक ट्रेंड पता रहे, उस बेसिकली चाप्टर का, तो यहाँ पे ट्रेंड पता चल रहे है, 10 मार्क्स के लिए, यह रेगूलर बेसिस पे आता है, चाप्टर कौन सा, सबसे पहले, यहाँ पे अपन लोग ने क्या-क्या देखा, अप्टिमेस्ट बुक में क्या-क्या इंक्लूड़ेड है, सबसे पहले एक मोटिवेशन कोट, ठीक है, मोटिवेशन कोट के नीचे आपको क्या देखा, there is something called as a trend analysis, यह trend analysis से आपको पता चल जाएगा, कि कौन से chapter में से, कितने marks का regular basis पे आ रहा है, third, उसके बाद जब आप page को पल्टोगे, then in that case आपको मिलेगा, आपका study mentor, your friend, your philosopher and guide, अब ध्यान से देखना, ध्यान से देखना, यहाँ पे देखो, read, understand, revise, strengthen expertise, अगर आपको rank में जाना है, say rank 11 to 50, या rank 1 to 10, single digit rank, then in that case, आपको यह book को at least 5 बार पढ़ना है, 1, 2, 3, 4, 5, तो सर क्या है study mentor, मैं आपको अधात तूँ, जब आपको इचैप्टर करोगे, तो उस चैप्टर में कहना हैं से, बतेरे concepts होंगे, बतेरे आजीन बहुत सारे, जो इतने सारे मेरे पास concepts available है, वो मैं जब रोज अलग-अलग-अलग, नहीं-नहीं-नहीं concepts करते जाऊंगा, तो there are chances के मैं पूराने वाले concepts को भूल जाऊंग, अरे याद नहीं अब कुछ, भूल गए सब कुछ, ऐसा कुछ, अगर आपकी साथ हो जाए, तो यह एक आपके पास ready reckoner है, जहाँ पर जितने भी concepts है, जितने भी questions है, सब एक line में आपके पास available है, ठीक है, तो this will help you recap everything, दूसरा, अब, say for example, मैंने आप लोग को करवा दिया, question number, say, मैंने एक lecture में आपको करवाया, question number 2, 3, or 4, just take an example, 2, 3, or 4 मैंने करवाया, अब जैसे मैं ये 3 question करवा दूँगा, पहली बार अपना हो गया, तो आप लोग इसको tick mark कर दोगे, मेरे बोले बिना, आपका यहाँ पर tick mark आजाना चाहिए, अब क्या एक बार मैंने जो करवाया, उससे काम हो जाएगा क्या, the answer is no, तो आपको फिर जब आप खुद का revision करोगे, तम जो आपने 2, 3, 4 किया, तो आप वहाँ पर second time tick mark करोगे, फिर जब आपको याद हैगा, रहे वापस से चलो, cross sheet revise करना है, तो जैसे आप ये book open करोगे, आपको याद हैगा, रहे मेरा ये दो ही बार revise हुआ है, चलो मेरे को और उसको revise करना है, हो सकता है, इसमें से कुछ आपको लगे कि या, exam के लिए बहुत जादा important है, जैसे देखो यहाँ पर मैंने लिखा है master sum, यहाँ पर देखो मैंने लिखा है master sum, तो exam के time के लिए ये आपने इसको highlight important mark कर दिया, वैसे इसे for example और एक मेरे को कोई लगा important है, उसको important mark कर दिया, तो exam के time पे सीधा आप आओगे अपना paper देखे, tax का और open के आपने ये question, open के आपने ये question and you'll be able to answer it, no tension whatsoever, so revision के लिए भी exam time पे काम आजाएगा आपको, आपने particular chapter, particular chapter के questions कितनी बार की ऐसे for example हो सकते है, ये मेरा एके करके tick हो, बट यहाँ पे मेरा, ये मेरा except tick हो गया है, बट ये मेरा खली दो ही बार हुआ है, तो आपको ध्यान आएगा next time जब रिवाइस कर रहे हो कि पहले ये तीन को निपता दो, क्योंकि ये आपका second revision भी बाकी है, फिर आपको आपके पास खुद का target रहेगा, नहीं यार मुझे ये चार बार करना है, मुझे ये पास बार करना है, जब तक पास बार नहीं होगा, मिरको expertise नहीं आएगा, मिरको rank 1 to 50 नहीं आएगा, तो this is like your study mentor, your friend, your philosopher and guide, जो आपको बताते रहेगा, that how things are working, how things are working, आपका lectures में, सर के साथ कितना हो गया है, उसको आप टिक कर दोगे, आपको लग रहे हैं कि भाई, सब 5 बार नहीं हो पाएगा, बट at least जो मैंने highlight किया है, उसको तो मैं कम से कम 5 बार कर लू, तो ये आपको एक indicator है, जिससे आपको पता चलते रहेगा, आपका particular performance, इसके लिए मैंने बुला, ये है आपका study mentor, your friend, जो आपको बताएगा, आपका कितनी बार क्या-क्या पढ़के हो चुका है, your philosopher, जो आपको बोलेगा, बही कितनी बार और पढ़ना है, your guide, कहां पर कोई चीज आप से छूड़ गई है, got it guys, चलो, इस हिसाब से, ये प्रत्यांशी, उसके आगे का मैं आपको बता दूँगा, you don't have to worry at all, तो, this is how the system works, this is how the system works, तो study mentor आपको समझ में आगया, क्या करने वाला है आपका, आपको बताएगा वो, your performance analysis, study mentor is like your performance analysis, study mentor, your performance analysis, this is done guys, उसके बाद, उसके बाद, next क्या है, ये हो गया, फिर मैंने एक chapter का preview दे दि, ताकि आपको बता रहे है, बहुत चलो, ये एक preview है, जब भी आप revise करने बैटो, आपके पास एक preview ready होना चाहिए, फिर बाद में आता है, आपका, yes, introduction, so basically मैं concepts करवा रहा हूँ, concepts है, concept के बाद, उसका एक पूरा formula है, ये देखो, ये formula इधर मेरे पास लिखवा दिया है, मैंने, concept है, formula है, diagram है, जहाँ पर भी जरुवत हो, बोलते हैं नहीं, कहावत है, कि जो देखते हो, वो जिन्दगी बार याद रहता है, एगे नहीं, movies, दो तीम, एक बार भी कोई movie देखी, उसका scene याद रहता है, यहाँ पर क्यों बूल जाते हों कि, तो pictorally, picture देखते हैं न, तब आपको सब चीज़े याद आती है, content है, फिर उसका जो format है, theory है, हर एक चीज मैंने यहाँ पर cover किया है, you don't have to do anything else, whatsoever, ठीक है, फिर बाद में question and answer start होते हैं, और मैंने solution भी दे दिया, ताकि कभी आपका, कोई lecture miss हो जाए, तो आपके notes incomplete नहीं रहने चाहिए, otherwise इधर उदर दर बतर भटकते रहोगे notes के लिए, so obviously that should never happen, caught it guys, समझ में alright, confidence alright, that yes यार, इसको सच्ची में कर डाला, तो life जिंगा लाला, yes सच्ची में, है के नहीं, done, फिर बाद में, यह हो जाएगा आपका, तो उसके बाद, जितने भी दुनिया भर के practical questions हैं, वो मैंने सारे ले लिए, उसके बाद, जो theory है, वो भी मैं करवा दूँगा, और end में मैंने दे दिया है, chapter का एक summary, यह chapter का summary कर लिया, यह इसका एक cause sheet का statement कर लिया, तो यादे, सब ताजा हो जाएगी, तो preview के बाद, आते हैं अपने लो content में, content में आता है, मेरा theory concepts, उसके बाद आता है, मेरा formulas, या जिसको अपन बोलते हैं, format, तो formula format, और हर एक चीज़, जहां पर भी मुझे लगता है, pictorial है, मैंने वहाँ पर pictorial दिया है, तो formula format आ गया, और उसके बाद, practical question and answers, practical question and answers, अब आप लोग को, एक अलग से book मिलेगी, for my MCQs, multiple choice questions, for the first time, introduced by ICAI, in this subject, जी हां, first time, ये MCQs भी, अपन लोग करने वाला है, इसके लिए मैंने अलग से एक book ही बना दिया, ठीक है, so separately, multiple choice question का एक book मिलेगा आपको, जिसमें सारे chapters के, multiple choice questions होंगे, वो भी class में ही, आपके साथ discuss किया जाएगा, येस, मदाने वाल है ना boss, पिल्कुल, और फिर बाद में end में आता है, आपका summary of every chapter, चलो guys, आभी clear, to mcqs, जी या, mcqs, b, class में ही हो जाएगा, शम्विल, optimize, ठीक है, done guys, तो ये सारी चीज़े, आप लोग optimize में करने वाले हो, दन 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 और इस, इस practical question and answer में, मैं आपको बता दू, guys, इस practical question and answer में, इस summary of every, इस, इस theory में, formula में, आपका module बसता है, आपका RTP बसता है, आपका MTP बसता है, आपका past paper बसता है, ठीक है, done guys, done, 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 so, अब मेरा optimized, which is my detailed book, वो भी cover हो गया है, and फिर अपन लोग करेंगे, revision lectures, revision sessions of all chapters, मेरे already YouTube पे है, और भी मैं आप लोग को जरूर करवाऊंगा, yes, yes, प्रत्याची, done, so, यह है आपकी summary book, जिसमें exam के लिए, last day division आता हैगा, यह summary book से मैं, revision YouTube वीडियो बनाऊंगा, अब यह देखो, यह optimized book हो गया, optimized के बाद, magic book आएगा, magic book, magic book मैं आपको बता दू, magic book is a summary version of optimized book, and, summarized version of optimized book, and मैं आपको एक बात, clearly बोल दू, that, yes, इस magic book के, revision lectures आएगे, YouTube के, उपर, already है, और भी आएगे, revision lectures, on, YouTube, yes, तो YouTube channel, without fail, अब भी का भी subscribe कर लेना, अगर नहीं किया है, तो काफी सारी information, वहाँ पे आएगी, का YouTube channel है, and at the same time, मेरा एक Telegram channel भी है, उसका भी link, आप लोग को WhatsApp कर देंगे, वो भी join कर लेना, वहाँ पे भी, आप लोग को सारी चीज़े, दे दूँगा, plus, मेरा personal WhatsApp number, कभी, क्या बोला, मैंने अभी थोड़ी देर पहले, कोई मुश्किल, कोई परिशानी आए, आपको लगे, कुछ ठीक नहीं हालात, मुझे से कहो, अब हो सकता है, मैं आपको इस number पर immediately reply ना करूँ, क्यों सर ऐसा क्यों, क्योंकि मैं इतना busy रहता हूं, मेरे दिन के 6-7-7 गंटे के lectures होते हैं, तो कई बार messages में सो जाते हैं, बट आप एक reminder भेज़ दो, सर reminder 1, reminder 2, reminder 10, reminder 8, मैं आपको देखके remind करके, reply कर दूँगा, बट अगर आपको reply कर चाहिए, तो आज का आज, आप सब मुझे एक WhatsApp करेंगे, that sir, I am, जो भी आपका नाम है, I am XYZ, from, जो भी आपकी location है, Mumbai, for example, and ready to score, 100 marks, in cost and FM, ये, आप आज का आज, मुझे WhatsApp कर देंगे, so that मेरे ध्यान में रहे, that yes, ये अपना ही student है, और इसको future में कभी कुछ doubt आता है, so I should be ready, to reply, ओके गाईज, done, ठीक है, तो ये, आपको आज मेरे को WhatsApp करना है, ready to score, कितना, 100 out of 100, अब काफी हद तक अपना discussion हो चुका है, जैसा मैंने बोला, हर एक chapter का आपको revision lectures, already है, future में भी आएगा, सब चीज आपको available, कर दी जाएगी, हाथो हाथ, ठीक है, clear है, इधर तक किसी को कोई doubt, done है, सबको, समझ में आएगी है बाते, ठीक है, अब मैं, आप लोग को बता दू, कैसे ये पूरा का पूरा subject, ICAI ने divide किया है, बाई, ICAI का exam है, तो उसी के, पद चिन्हों पर अपन चलेंगे, तो अपने लिए सही रहेगा, है के नहीं, इतरों, तो cost and management accountant को, ICAI ने divide किया है, दो पार्ट में, पहला है module 1, और दूसरा है module 2, ऐसा मैं नहीं, ICAI खुद कह रहा है, ये देखो, module 1, and module 2, अप मेरा optimized लेंगे, तो मेरे optimized में भी, मैंने इसी इसाप से divide किया है, क्या है, ये chapters, जो module 1 में है, मैं खाली आपको लिखवा देता हूं, introduction to cost and management accounting, hardcore theory chapter, hardcore theory chapter, first chapter, तो last में किया जाता है, इतना theory है, चलो, दूसरा, material costing, क्या होने वाला एक एक चीज में, वो अपन कल के लिए discussion रखते हैं, आज ही साब बता दूँगा, कहीं हवी ना हो जाए, material costing, labor costing, फिर there is something called as, overheads, फिर fourth, चीज जो आपन लोग यहां पर करने वाले हैं, yes, overheads, इसके बाद में आता है, आपका activity based costing, विच चैप्टर फाइ, फिर आएगा cost sheet, and then है, cost and management accounting, sorry, cost accounting system, ठीक है, तो यह आपका, बनता है, module 1, कितने chapters है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, आओ यह देखो institute को, institute को देखो, यह देखो, same तरीके से, डाला है यहाँ पर, अगर आप अपना, optimized भी को लोगे ना, जब आपका module 1 को लोगे, आपको यह साथ chapters ही दिखेंगे, जैसा मैंने बुला था, पूरा का पूरा, मैं ICI के pattern को follow कर रहा हू, तकि आप लोग को कोई tension ना रहे, ओवरेड्स हाफ सी यह वाला, हाँ, हुई भी हाफ सी यह वाला, वो वाला ओवरेड्स नहीं, सर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, everything is going overheads, वो वाला नहीं, चलो, फिर बाद में आते हैं आपन लोग, module 2 के उपर, module 2 में आपको दिखेगा, unit and batch costing, चलो मैं लिखवा देता हूँ आप लोग को, यहाँ पर वो भी, इदर chapter का number भी लिख सकते हैं, वन, टू, थ्री, फोर, फाइव, सिक्स, एड सेवन, फिर आता है यहाँ पर, unit and batch, फिर job, अब यहाँ पर, old syllabus में, there used to be something called as, contract also, अभी आपको खाली, job के हिसाब से करना है, फिर है process, joint product, service, so, process costing, joint and by product, फिर है, service costing, right, and then, my favorite, standard, standard costing, marginal costing, and budgetary control, और इन का chapter number, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, and total, 15 chapters, जो, अपने को पढ़ने है, for our syllabus, तिक है, समझ में आ रही है, बाते, तन, done, guys, done, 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 okay, so, यह, अभी कुछ लिखो मत, don't worry, अभी मैं आपको और एक चीज़ बता दू, कि क्या होने वाला है, system, अपना system कैसे होगा, तो, say, आप लोग अगर live में हो, then in that case, क्या होगा, एक तो, मेरा live lecture होगा, इस live lecture का, backup, डाल दिया जाएगा, google drive के उपर, इसका backup डाल दिया जाएगा, google drive के उपर, ठीक है, at the same time, जो मैं, notes लिखो आ रहा हो, जो भी मेरे handwritten notes है, guys, सुनो, जो भी मेरे handwritten notes है न, जैसे जो भी मैं लिखो आ रहा हूँ, ये सारे के सारे handwritten notes, daily basis पे, ये भी, google drive पे, upload कर दिये जाएगे, जी हा, बट इसका मतब यह नहीं, कि आप लोग लिखने में, काम चोरी करो, no, ती आप लोग अभी 18, करो कि yes, करना है, दिल से महनत करना है, और वहाँ पे, कोई काम चोरी नहीं, चलेगी, उसके बाद, handwritten notes के बाद, यहाँ पे, there is a system, कि google drive, पे upload करते हूँ, मैं schedule, कि मेरा कितना क्या हुआ है, तो कभी आपको future में, अगर revise करना है, तो यह schedule से, आपको पता चल जाएगा, कि कौन से day में, मैंने कौन सा topic में, कौन सा concept में, कौन सा question करा है, yes, इतना detailing, तो आपको फिर, और कुछ भी करने की ज़रुद, मतलब कुछ और, अगर आपको, for example, अभी आपने live में, attend कर लिए, आपको चीज़े समझ में आ गए, आपको revise, बहुत time बाद, से 2 मेने बाद, आप revise कर रहे हो, और आपको याद आया कोई concept, और आपको याद नहीं आ रहे, किया रहे यार, वो concept मेंने कब किया था, कहां पे किया था, याद नहीं आ रहे है, एक बाद revise कर लेता हूँ, तो आपके पास 100% backup है, तो आप क्या करोगे, आप जाओगे Google Drive के ओपर, ये schedule होगा, schedule को आप download करके, देख लोगे कि अच्छा, यहाँ पे day 21 में, lecture number 1 मे, ये वाला concept और ये वाला question करवाया है, समझ में आया guys, done, ये सारी चीज़े, हमारी तरफ से आपको Google Drive पर provide की जाएगी, backup, handwritten notes, and schedule, on daily basis, मतब जैसे ही मेरा chapter हुआ, मैं आपको कर दूँगा, I mean जैसे ही मेरा session हुआ रादर, upload कर दिया जाएगा, regularly, right, so module 1 में, कितने chapters है अच्छा, module 1 में है 7 chapters, and module 2 में कितने chapters है जैब जैब जाएगा, module 2 में है 8 chapters, ठीक है, ओके, और, ठीक है, अब मैं आपको बता दू, मेरे पढ़ाने का तरीका, जिसके लिए आपने, ये lecture जॉइन किया है, yes, and my style of teaching, is going to be, very, very, simplistic, जो आपको डे वन से ही समझ में आ जाएगा क्या पता है सबसे पहला काम कोई भी चीज करवाने के पहले मैं आप लोग को दूंगा उसके पीछे का एक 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 जामपल और यह मेरे सारे सेल्फ क्रिएटेड एक्जामपल है जो मार्केट से कनेक्टेड है जो आप डेली से कनेक्ट कर पाओ गया आपको लगेगा सर यह तो मेरे साथ भी हुआ है और मैं बोलूँगा क्या आपने तब कोस्टिंग का कॉंसेट अपलाए किया था आप बलूगे नहीं सर बलूँगा अब से अपलाए करना तो यह एक्जामपल एक्जामपल कनेक्टेड ऐसे आपके चर्णा है बोलो चल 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 कैरेक्ट सर्फ 11% जिराइब करने के लिए कॉनसेट पता होना चाहिए concept का से आता है थाइब। एग्जांपल से concept कुई ऊपर आलए से खिराता तो है नहीं। आपक्र किर जाओ कुंसेट बन गया कुँट बन गया कि जाता नुँट इस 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 concept has come how by example कुछ ना कुछ practical example हुआ होगा कही ना कही उस practical example के बदालत concept आया होगा उसके बदालत formula derived हुआ होगा वो example क्या है वो आपको आपका भाई पढ़ाएगा पहन और मैं आपको बोलता हूं मेरे example ऐसे होंगे जो lifetime तक आप याद रखोगे yes यह मेरी guarantee है इतना इस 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 अपसे करना चाहेंगे अब मेरा next जो मैं आप लोगो को पूछना चाहता हूं your expectations from me as a student अब अपने को अब अपने को आने वाला अने वाला almost two and a half to three months साथ में बिताना है तो मैं आप लोगो को पूछना चाहता हूं आप लोगो कोई क्या expectations है मेरे पास से यह भी तो जरूरी है कि मैं आप लोग से समझ लूँ आप क्या चाहते हैं तो you tell me your expectations your expectations के सर प्लीज ऐसे तो यह चीज तो करवाना ना सर यह ना मेरा वीक है तोड़ा इस पर ध्यान देना ना सर anything that you are expecting from me देखो आज मौका है दस्तूर है बोल दोई क्या चाहिए आपको मेरी तरफ से your wish is my command tell me to make lectures interesting at your honor sir हर एक lecture interesting होगा यह मेरी guarantee है and वो interesting बनेगा इस style से यह बाप को ना बता सकता हूं so first sir lectures interesting banana please ठीक है lectures को जरूर interesting बनाएंगे second और कुछ और everybody please participate and tell me फिर मैं मेरे points बोलूँगा मुझे क्या चाहिए या आपके क्या expectations होने चाहिए थे homework doubt solving पलक का बहुत अच्छा point है कि sir homework तो दे दोगे आप बट अगर वो homework में हमारे को doubt आया तो आप solve करोगे ना sir जरूर करेंगे homework doubts solving next कि sir class में माहौल बना रखे अपन लोग ओके sir lecture interesting बनाएंगे और माहौल भी बनाएंगे उसका attention ना लीजिए सर कोर्स इतना सारा है concept हम लोग भूल जाएंगे तो आरिया जी पूछ रहे सर उसके लिए आप क्या करोगे correct उसके लिए regular revision on daily basis तो अपन क्या करेंगे पता है जब मैं next day का lecture start करूँ क्यों ना उसके पहले मैं उसके पहले जैसे ही मैं session start करूँ क्यों ना उसके पहले last में जो भी हुआ था last lecture में जो भी हुआ था उसको पहले revise करवा दू क्या बोलती है राहूर जी क्या बोलती है सही है आरिया जी बरावर regular revision on daily basis करेंगे तो आप आगे का भूली नहीं पाएंगे हाँ फिर test after chapter complete ओके tests after chapter completion ओके system set हो चुका है next next be an expert like you in costing मेरे जैसा expert बनना चाहते हो पक्का बना दूंगा बस एक चीज़ आप से चाहिए practice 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 मैं आपके जैसे था expert तो नहीं बोलूँगा अपने आपको आज भी मैं सीखी रहा हूं मैं आप अपने आपको यह मानता हूं but practice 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 oh यश्यस्वी has hit the bullseye sir please motivation देते रहना as students इतना pressure होता है plus इतने सारे lectures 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 में हम लोग इतने lost हो जाते that कही न कहीं demotivated feel हो जाते sir कि क्या हम लोग सही कर रहे हैं नहीं कर रहे है yes there will be regular motivations as well handwritten notes बनवा दीजिएगा symbol very well said मेरा concept है जिसको मैं बोलता हूं student notes सर यह student notes क्या होता है यह होता है handwritten notes मेरा एक concept है जिसको मैं बोलता हूं student notes it is nothing but and written notes जो आपको बनाओगे class के lecture के itself hard concepts को slow सिखाना okay so मैं इधर शुभांकर का easy way में लिखता हूं that to make difficult concepts easy शुभांकर जी आप यहीं बोलना चाहते हो to make difficult concepts easy done sir study tips so motivation के साथ साथ इधर मैं लिख देता हूं study tips भी आपको देते रहंगा एक्जाम के प्रेजेंटेशन के लिए tips दीजिएगा तो जो टेस्ट है उसमें वो चीज डिसकस की जाएगी आप के साथ है ओके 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 तो तो एक्जाम प्रेजेंटेशन टिप्स में इधर लिख देता हूं भाई एंड मैं आपको बता रहा हूं खाली मेरे सब्जेक का नहीं और एक सब्जेक का मैं यहां पर आपको टिप्स देते रहा हूं और मैं क्या करूंगा पता है बीच बीच में जैसे मेरा कोई जैसा खेलेंगे जहां पर मैं आपको पूचूंगा आपको जवाब देना है तो उससे आपका एंसी क्यूंगा भी प्रेपरेशन हो जाएगा और उससे आपको भी एक कॉंफिडेंस आजएगा चलो यह एक्सपेक्टेशन मेरी तरफ से मैं ले लेता हूं एक बात बोलना चाहूंगा इस चीज के तेरे सारे दुख मेरे मेरे सारे सुक तेरे आज से याद रखना यह बात जब तक आप चार्टर अकाउंटेंट नहीं बन जाते तब तक यह सारी चीजे मैं करवाने का आपके तरफ से मुझे क्या चाहिए आपकी तरफ से मुझे क्या चाहिए मैं आपको बताता हूं जो किसी नहीं आप नहीं बोला and that is regular communication otherwise है ना lost हो जाओगे हाँ तो मैं आपको पूछते रहूंगा आपको जवाब देते जाना है अगर वहाँ पे किसी ने जवाब देना पंद किया तो लाइव से आपको बाहर कर दिया जाएगा क्योंकि वरना मुझे कैसे पता चलेगा आप लोग ध्यान दे रहे हो कि नहीं चलेगा दोगे कि नहीं दोगे तो regular communication यह मेरी expectation है आप लोग की तरफ से plus मैं तो चाहूंगा hundred percent attendance I understand कभी-कभी बीमार-बीमार होगे बट फिर भी मैं तो चाहूंगा आप attend करो मतब एक कहावत है मेरे lectures में जो usually मैं see final वालों को बोलता हूँ जान जाए पर lecture न जाए क्योंकि कैसा है चीजे connected होती है कई बार वो lecture मिस हो जाता है ना फिर आगे का connection थोड़ा छूट जाता है even though मैं try करूंगा कि connection के साथ भी आप lecture मिस करो तो आप बैठो और आगे अटेंड करते जाओ फिर भी रहे तो अच्छा है ठीक है तो 100% attendance मुझे चाहिए and third is practice through homework and tests यह आप लोगों के हाथ में homework में दूंगा बट आप करके नहीं आए या test में लूंगा बट आपने नहीं दिया तो in that case इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता तो यह नहीं होना चीए है ना तो प्लीज यह तीन चीज आप लोग मुझे commit कर दो यह 1,2,3,4,5,6,7,8 कितने demanding हो रहे तुम लोग यह 8 चीज मैंने commit कर दी ठीक है चाहिए टन a case a case a case चाहिए तो इस positivity के साथ इस confidence के साथ that yes मजा आने वाला है इस subject में टेस्ट में गलतिया हो तो clear कर देना प्लीज जरूर सो इधर अपना जो था ना 100% एक positive environment रहे बट कल से तो पढ़ाना स्टार्ट करने वालो वह बात की गारेंटी है अब मैं आपको से बता दू के मैंने इस subject को कैसे divide किया है so CA inter cost and management accounting को मैंने कैसे divide किया है वो मैं आपको बताना चाहता हूं मैंने इसको divide किया है through phases नंदनी that we'll discuss मैंने क्या किया पता है मैंने इस पूरे subject को divide किया है into four phases जी हां हां येस कल क्लास है न 100% क्लास है कल फेज वन फेज टू फेज त्री एंद फेज पोर जी हां फेज फेज त्री एंद फेज पोर जी हां फेज फेज वन में आते हैं मेरे टॉपिक्स कुछ टॉपिक्स फेज वन में मैंने कुछ टॉपिक्स को divide किया है सो यहां पर प्लीज एवरीबडी ध्यान देना एंड दोस टॉपिक्स फॉर मी आर कॉशीट मटीरियल लेबर overheads यह हो गया आपका एक फेज ठीक है exam में भी आपको revise इस फेज के हिसाब से ही करना है yes you heard that right second phase में रहाता है marginal बाजिनल फिर बाद में आता है phase 3 phase 3 में मेरे जो chapters है and last में phase 4 तो phase 3 के मेरे chapters में लिख रहा हूं they are cost accounting system पहले उसे ज्से ज्यादा प्रोसे सो स्ट स कोस्तिंग जॉइंट एंड बाय प्रोडुक्ट स activity based costing and cost accounting system and जो मेरा last phase है जिसको मैंने phase 4 का नाम दिया है this phase will cover the remaining topics which is your service costing job costing unit and batch costing and introduction to cost and management accounting introduction to cost and management accounting so phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 ये 4 phase बना के मिलता है मेरा yes, total 100 marks which is going to be for your examination and आपको भी revise मैं आपको बता रहा हूँ आपको भी revise इस phase के हिसाब से ही करना है और मैं भी हो सकेगा उत्तरा phase wise ही आप लोग को चीजे करवाते जाओंगा आभी clear guys, so देखो total कितना, 4 यहां पे 3, 7, 4, 11 and 4, 15 what it guys, ठीक है, इस phase के हिसाब से इसने को पढ़ना रहेगा done guys चल, अब एक last चीजे बता देता हूँ before we wrap up for today and that is going to be your paper pattern जी, हाँ paper pattern is going to be 100 marks इस 100 marks में से 30 marks का है multiple choice questions and 70 marks का है descriptive इसमें case based scenario आएगा जिसमें questions होंगे of one questions of one or two marks each समझें and दूसरा है 70 marks descriptive 70 marks descriptive यह 70 marks जो आपका descriptive होने वाल है इसमें I see I can play with few few things इसका मोटा मोटा अगर मैं आप लोग को एक pattern बता हूँ then in that case देखो क्या करेंगे वो लो इसमें आप लोग को options भी दिया जाएगा से फर एक्सम्पल 20 marks का एक question आजाएगा जो बचा remaining है वाट दे में दू इस अल्सो 25 marks का एक question जो remaining 45 marks है उसको 15 marks into 3 questions करके भी institute कर सकता है तो let's see that institute can play within itself तो इसके ओपर अपने को कहीं पर भी stick नहीं होना है बस we should know that approximately 30 marks का MCQs आएगा and 70 marks का descriptive आएगा and 70 marks में case based scenario होगा जिसमें एक-एक दू-दू-मार्क के questions institute उचेगा आवी clear everybody क्या इधर तक सब आपको समझ में आ गई है बाते मेरी टन चार फेज ओके नेगेटिव मार्किंग है क्या सर MCQ में आपके नेगेटिव मार्किंग इन आपके नेगेटिव मार्किंग इन इसके साथ मैं अपनी स्टोरी पे डाल रहा हूँ और तुम भी अपनी स्टोरी पे यह डाल दोगे प्लम नहीं है क्या बोलते हो पुब्लिक डान गाइस आपके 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 यह मैनिफेस्टेशन अपन लोग ने कर दिया है अब इस मैनिफेस्टेशन से पीछे नहीं हटना है जान लगा देंगे सर जान लगा देंगे बट आज जो बात कही है आज से एक साल बात जब रिजल्ट आएगा ना सर आपको प्रूफ करके दिखा देंगे आज के लिए इतना काफी है जैसा मैंने बोला धीरे धीरे लेवल बढ़ाते जाओंगा आज और पढ़ा दिया तो कहीं ओवरहेंट ना चले जाए इसलिए आज मेरे को बस आप लोगों को देना था एक छोटा सा इंट्रोडक्शन ओफ मैसेल्फ तो आज मैंने क्या करवा इंट्रो आफ मैसेल्फ एंट यू कैन से सब्जेक्ट पैटर्न अपन लोग ने डिस्कस कर लिया ओके कल हार्ड कोर कॉस्टिंग स्टार्ट होने वाला है गाईस तैयार रहना फ्रेश होके आना एक दम और लेट एंड जैसा मैंने वोला है तीन चीज आप से कम्यूनिकेशन रेगुलारीटी राइटिंग प्रैक्टिस चालो टाइम पर मीडू से आस्ता लाविस्ता गाईस आज जो भी पड़ा चोटा सा रीकाप आप लोग को करवा देता हूं अपने बारे में मैंने जोरा बताया आप पड़ रहा है चार्टर अकाउंटिंग कम्री सेक्रेटरी फॉस्त अटेंब इंटर्मीजेट क्लियर और फॉस्त अटेंब चार्टर से worked with JP Morgan for 4 years teaching at CA intermediate and final level for the last 10 years एक decade से मैं पड़ा रहा हूं with students ranging from even 100 out of 100 in the subject that we are studying practically आप लोग को हर एक चीज़ कनेक करवाऊंगा मैं market से and after every session कुछ नया सिखाऊंगा जिससे आपको भी लगेगा that yes sir मज़ा आया ठीक है चार्ट मराटी में बायन थैंक्स कैसे बोलते हैं सला मंदली आभारी आए भेटू याप लवकरत्स बरावर मुला क्या मैं ओके घंडिलवाल जी चलो थैंक यू थैंक यू तैंक यू सो मच यशू गॉरव ननी नंदिनी आपको शायद लग सकता है मेरे साथ नहीं इन जन्रावर में आपको अप्लोड हो जाएगी दो तिन दिन एड्जस्ट होने को आपको शायद लग सकता है मेरे साथ नहीं इन जन्रावर अभी नया टेक्नोलोजी आप लोग ने शायद अडॉप्ट किया हो तो लाइम लेक्चर देख रहे हो या वटेवर इस तो तिन दिन लगेगा दो तिन दिन देना पैनिक मत होना फिर सब चीज सेट हो जाएगी मेरे साथ तो कल से ही आप लोग अड़ेस्ट होना चलो हो जाओगे कल केबाद are lecture का आप वेट करोगे देखना के सर कभोग आपका lecture ओर ले लो ना ओर सीखना है सब और और बाते बताओ ना practical life यह आप लोग से मैं देखना बुलवाने वाला हूँ सोचोगे जब मेरे बारे में तनहाईयों में लवकर भेट हुए और हाँ यह मेरा कमिट्मेंट तुम लोग ने सेट कर दिया है तुम लोग का कमिट्मेंट मैंने सेट कर दिया है आज से ही वेट है यही सुनना था ठीक है तो मुझे आप लोग प्लीज यह भेज दीजेगा आपनी स्टोरी में बताएंगे यह मैं भी डाल रहा हूं अपनी स्टोरी में मॉट्य भारी येस तुम लोग यह तर ही पोटो लेलो भाई C.A.Enter by C.A.S.A.Sankalp.Kaanshtia झाल झाल कि झाल करता भीड़ा कि तुः झाल झाल कि जिए पृट झाल झाल